आज हम बचे हुए चावल का मेदू वड़ा बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी चावल लिए और इसमें अब मैं ये मैंने मिक्सी के जार में डाल दिए। अब वन फोर्थ कप मैंने लिया है दही, नॉर्मल दही है, ज़्यादा खट्टा वाला दही नहीं लेना और इसे पीस लेना है। इसमें पानी नहीं डालना, सिर्फ दही डाल के ही पीसा है मैंने और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। ये मैं सारा इसमें निकाल दूँगी और इसमें अब मैं डालूँगी वन फोर्थ कप मैं इसमें सूजी डाल रही हूँ, वन फोर्थ कप मैं इसमें चावल का आटा मिला रही हूँ। अब इसमें मैं नमक स्वाद अनुसार और ये जीरा है आधा चम्मच और दो चम्मच मैं धनिया पत्ती डाल रही हूँ चॉप किया हुआ, और एक छोटा प्याज है चॉप किया हुआ, बारीक चॉप किया हुआ, ये डाल रही हूँ मैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी लगेगा, ज़्यादा पानी नहीं लगेगा। और इसे मैं काली मिर्च भी डालूँगी हाफ टी स्पून। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, मगर मैं इसमें काली मिर्च डाल रही हूँ। और इसका एक सॉफ्ट सा टो तैयार कर लेना है। अगर लगे कि गाढ़ा है तो आप थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं। और इसे मिक्स करने के बाद 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देना है ढककर। 20 मिनट बाद इसमें बेकिंग सोडा डाल के और इसे अच्छे से फेंट लेना है। और कढ़ाई मैंने गैस पर रख दिया, हाथ में तेल लगा के इसकी बॉल बना के और बीच में छेद करके रख लेने हैं। मैं पहले दो तीन ऐसे बना के रख लूँगी और फिर एक साथ डालूँगी। कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है, लो फ्लेम पे तेल को गरम करना है और गैस को लो फ्लेम पे ही रखना है। पहले मैं एक बना के देखूँगी ट्राई करके, फिर मैं बाकी डालूँगी। तो ये मेरा बन चुका है। अब मैं बाकी के ऐसे ही डाल के और बना लूँगी। और इन्हें अलट पलट करके सेक लेंगे। और ये मैं कच्चे निकाल रही हूँ क्योंकि जो मैंने पहला वाला खाया था, टेस्ट करके देखा था, वो मुझे अंदर से थोड़ा कच्चा लगा है, ऊपर से पका हुआ है। ज़्यादा और सेकेंगे तो काला हो जाएगा, इसलिए मैं आधे कच्चे ही निकाल रही हूँ ये। फिर मैं इन्हें दोबारा से फ्राई करूँगी तो ये अच्छे से पक जाएंगे अंदर से भी।
तो ये मैं आधे कच्चे फ्राई करके ही निकाल रही हूँ। ये मैं सारे ऐसे बना लूँगी और सारे ऐसे निकाल के साइड में रख लूँगी, क्योंकि ये अभी लो फ्लेम पे है गैस। मुझे थोड़ा अच्छा सा क्रिस्पी और क्रंची चाहिए था तो वो वाला फ्लेवर दूसरी बार में आ जाएगा। तो ये मैंने सारे ऐसे फ्राई कर लिए। तो अब ये फ्राई होने के बाद अब मैं गैस को मीडियम फ्लेम पे कर दूँगी। पहले लो फ्लेम पे था, अब मैं मीडियम पे कर दूँगी और अब इनको मैं दोबारा से फ्राई करूँगी और इनको अलट पलट करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। और ये मेरा अच्छे से फ्राई हो चुका है, बाकी भी कर लेंगे। और ये बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी बने हैं, बहुत ही टेस्टी भी बने हैं। इसे चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। और ये हल्का फुल्का नाश्ता है, बहुत ही खाने में टेस्टी भी है और हेल्थी भी है। I hope ये आप सबको पसंद आएगा। कई बार हमारे घर में कुछ चीज़ें बच जाती हैं तो इनका रीयूज़ ऐसे कुछ भी अच्छा सा बना के खा ले। तो I hope ये आपको पसंद आएगा।